हम यहां पर old CMOS cell को निकाल रहे हैं आप लोग देखिए कैसी होती CMOS cell यह CMOS cell है computer start करते समय CMOS error करके आता है उसी की वज़े से आता है अगर old वाली आपकी खराब हो गई है तो उसको replace कर दीजिए यह हमने यहां new CMOS cell को fit कर दिया करते हुए इसलिए नहीं दिखा पाया क्योंकि मेरे दोनों हैंड फसे हुए थे camera hold करने के लिए कोई नहीं था हमारे cabinet को हम बापस से फिट कर रहे लगा रहे ह। हमने computer को start किया अब देखते हैं error आती की नहीं कंप्यूटर यहां पर start हो गया जो तो error थी वो solve हो गई है इसी तरह आप अपनी CMOS error को solve कर सकते हैं तो problem is solved कर दो